आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा प्रश्न है, प्रकाश का वायु से कांच में पारगमन के लिए ध्रुवण कोण का मान निकालें। ठीक है, तो क्या बोला जा रहा है हमें, ध्रुवण कोण का मान निकालने के लिए। अगर इस, इसे हम देखें चित्र की मदद से, ठीक, क्या क्या होता है कि एक मान लीजिए ये पारदर्शी माध्यम है, ठीक है, जैसा कि हमें प्रश्न में बोला जा रहा है कि ये कांच है, ठीक है, तो जब इस पे अध्रुवित प्रकाश आपतित होगी, ठीक है, ये अध्रुवित प्रकाश आपतित होगी, तो अध्रुवित प्रकाश को कुछ इस तरह से हम सूचित करते हैं क्योंकि इसकी जो विद्युत वेक्टर होती है वो सभी दिशाओं में इस तरह से सम्मित होती है, ठीक है। ये अध्रुवित प्रकाश जब आपतित होगी तो कुछ प्रकाश जब पारदर्शी माध्यम में पड़ते हैं तो कुछ भाग इसके परावर्तित हो जाते हैं, ठीक है, और कुछ भाग इसके अपवर्तित हो जाते हैं, ठीक है। चूंकि विरल से सघन माध्यम में वायु से कांच में आ रहे हैं, ठीक है, तो जब ये अपवर्तन होगा इसका तो ये अभिलंब की ओर मुड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, ये जो हमारा परावर्तित प्रकाश होता है, ठीक है, ये समतल ध्रुवित प्रकाश होता है, ठीक है, जिसे इस तरह से सूचित करते हैं, और ये जो हमारा अपवर्तित प्रकाश होता है ये आंशिक रूप से ध्रुवित होता है, ठीक है, और इस तरह से ये निर्गत इस तरह से होती है। तो हमें बोला जा रहा है कि ध्रुवण कोण, तो इसके लिए जो ध्रुवण कोण होता है, ठीक है, ये हमारा आईपी होता है। क्या होता है ये ध्रुवण कोण, आईपी से हम लोग ध्रुवण कोण को सूचित करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये ध्रुव ध्रुवण कोण निकालना है, तो यहाँ पे हम लोग ब्रूस्टर का नियम लगाएंगे, ब्रूस्टर के नियम से, ठीक है, क्योंकि ब्रूस्टर ने ही ये जो हमारा ध्रुवण कोण ध्रुवण कोण के लिए ये हम एक सूत्र दिया था, वो क्या था कि म्यू बराबर टेन आईपी, ठीक है, मतलब जो पारदर्शी माध्यम का जो अपवर्तनांक होगा वह ध्रुवण कोण के जया स्पर्श जया के बराबर होगा, ठीक है। तो कांच के लिए जो अपवर्तनांक होता है, ठीक है, अगर पारदर्शी कांच मतलब कांच है तो उसके लिए म्यू का मान कितना होता है, एक दशमलव पाँच, ठीक है। तो यहाँ पे रखेंगे मान एक दशमलव पाँच बराबर टेन आई पी, ठीक है। तो यहाँ से अगर आई पी निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, टेन इनवर्स, ठीक है, एक दशमलव पाँच के बराबर। तो यहाँ से आईपी निकल जाएगा, टेन इनवर्स एक दशमलव पाँच का मान होता है संतावन डिग्री के बराबर, ठीक है। तो यहाँ से आईपी कितना निकल गया, संतावन डिग्री के बराबर, अर्थात हमारा जो ध्रुवण कोण का मान होगा वह कितना हो गया, संतावन डिग्री।
ध्रुवण कोण का मान, ठीक है। तो यही हमें प्रश्न में ज्ञात करना था, ठीक है। यह हमारे प्रश्न का उत्तर हो गया। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।